फिल्म निर्माता रोहित शेट्टी एक बार फिर बॉक्स ऑफिस पर राज करने के लिए तैयार है। उनकी फिल्म singham again दिवाली के मौके पर सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। एक्शन मूवी का धमाकेदार ट्रेलर बीते दिनों रिलीज हुआ, जिसमें निर्माता ने रामायण के सारे संदर्भों को जोड़ा है। बाजीराव singham उर्फ अजय देवगन को भगवान राम के रूप में दिखाया गया है, वहीं रणवीर सिंह हनुमान के रूप में और टाइगर श्रॉफ लक्ष्मण की भूमिका निभाते हैं। अर्जुन कपूर कॉप यूनिवर्स के विलेन है। आइए जानते हैं star cast ने फीस के तौर पर कितना चार्ज किया है। singham again दर्शकों को एक एक्शन से भरपूर ड्रामा देने के लिए तैयार है। singham 2011 और singham रिटर्न्स 2014 में अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस के बाद अजय देवगन बाजीराव के रूप में अपनी भूमिका को दोहराएंगे। डीएनए की रिपोर्ट की माने तो मूवी को लिए अजय देवगन ने 35 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। इसके अलावा वो रोहित शेट्टी और ज्योति देशपांडे के साथ साझेदारी करते हुए फिल्म के सह निर्माताओं भी हैं। रणवीर सिंह फिल्म में भालरावा संग्राम उर्फ सिम्बा की भूमिका फिर से निभाएंगे। अभिनेता अपनी उपस्थिति के लिए 10 करोड़ रुपए चार्ज कर रहे हैं। अक्षय कुमार फिल्म में वीर सूर्यवंशी के रूप में वापसी करेंगे। उन्होंने मूवी के लिए कथित तौर पर 20 करोड़ चार्ज किए हैं। करीना कपूर खान singham रिटर्न्स में अजय देवगन की प्रेमिका अवनी कामत का किरदार निभाती है। वो कथित तौर पर अपनी भूमिका के लिए 10 करोड़ रुपए कमा रही हैं। singham फ्रेंचाइजी में शामिल होने वाली दीपिका पादुकोण हैं, जो रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स में पहली महिला पुलिसकर्मी के रूप में अपनी पहचान बनाएंगी। वो शक्ति शेट्टी का किरदार निभा रही हैं और कथित तौर पर उन्हें 6 करोड़ रुपए मिल रहे हैं। टाइगर श्रॉफ singham यूनिवर्स में एसीपी सत्या के रूप में अपनी दमदार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार है। उन्होंने फीस के तौर पर 3 करोड़ रुपए मिले हैं। मूवी में उनके पिता जैकी श्रॉफ विलेन उमर हाफिज की भूमिका निभाएंगे। उन्हें 2 करोड़ रुपए मिले हैं। अर्जुन कपूर कथित तौर पर फिल्म में अपनी भूमिका के लिए 6 करोड़ रुपए कमा रहे हैं।